Hello friends, मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं हमारा खास शो जो आपको फिल्म जगत और एंटरटेनमेंट की खबरों से गुदगुदाने के लिए हमेशा तैयार रहता है। तो आज के एपिसोड में मैं फिर से लेकर आया हूं आपके लिए एंटरटेनमेंट का तगड़ा डोज। आज हम बात करने वाले हैं बिग बॉस के घर की और नॉमिनेशन प्रक्रिया की। हाल ही में बिग बॉस के घर में नॉमिनेशन के मेडल पहनाए गए हैं। इसमें सभी कंटेस्टेंट जमकर लड़ते दिखे और इसी बीच सबसे भयंकर लड़ाई हो गई वड़ा पाव गर्ल चंद्रिका दीक्षित और विशाल पांडे के बीच। बिग बॉस ओ टी टी तीन के लेटेस्ट एपिसोड में चंद्रिका दीक्षित और विशाल पांडे बीच जोरदार लड़ाई हो गई। दरअसल जब बिग बॉस ने घर वालों को नॉमिनेशन का टास्क दिया तो चंद्रिका सामने आई और उन्होंने विशाल को नॉमिनेट कर दिया। नॉमिनेट करने का कारण देते वक्त चंद्रिका ने कहा कि ये लड़कियों की रिस्पेक्ट नहीं करता। विशाल भड़क गए, उन्होंने चंद्रिका को नॉमिनेट किया और कहा कि सिर्फ एक स्टेटमेंट की वजह से आप किसी को करेक्टर पे जज नहीं कर सकती। अगर आप मेरे कैरेक्टर पे सवाल उठाना चाहती हैं तो पहले मेरे साथ समय बिताइए और मेरे साथ बात कीजिए, फिर आपको कोई हक होगा कि आप मेरे व्यक्तित्व पे कोई सवाल उठा सकें। बाद में विशाल चंद्रिका को नॉमिनेट करने के लिए उसके गले में मेडल डालने आए, लेकिन चंद्रिका ने उनके हाथ से मेडल पहनने से बिल्कुल मना कर दिया। चंद्रिका बोली कि मैं ये मेडल खुद अपने हाथ से पहन सकती हूँ। विशाल अपना आपा खो बैठे और कहे कि ये फालतू चीज़ें आप मेरे साथ मत किया कीजिए, अगर आपको गेम खेलना है तो आप गेम की तरह खेला कीजिए। चंद्रिका ने फिर विशाल पर कृतिका मलिक पर गलत टिप्पणी करने का आरोप लगाया और कहा कि तुम्हें दोस्त लवकेश ने खुद माना था कि तुम्हारी नीयत बिल्कुल खराब है। विशाल ने उसके कैरेक्टर पर comment करने से चेतावनी दे दी। विशाल ने कहा कि चंद्रिका आप मेरे ऊपर सवाल उठाना छोड़ दीजिए। विशाल फिर से बोले कि कृतिका की बात बीच में मत लाओ, अगर आप कृतिका की बात ला रही हो तो आप ये याद रखो कि मैं पहले ही उनसे माफ़ी मांग चुका हूँ। इसके बाद चंद्रिका ने लवकेश कटारिया को नॉमिनेट कर दिया। चंद्रिका ने कहा कि लवकेश ने अपने दोस्त की गलती को छिपाकर बहुत बड़ा गलती की है। इस सब के बीच एक और लड़ाई होती दिखी जिसमें शिवानी कुमारी और कृतिका आमने सामने थे और इन दोनों ने भी एक दूसरे को नॉमिनेट कर दिया। इस लड़ाई में कृतिका ने लड़ाई में शिवानी से बहुत मजे लिए, तो वहीं शिवानी कृतिका को बहुत ही उल्टा सीधा सुनाती दिखाई दी, जिससे फैंस काफ़ी एंटरटेन हुए। ऐसी लड़ाई के मज़ेदार किस्से एक बार बिग बॉस के घर में बहुत ही एंटरटेनिंग पार्ट है। ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए News World India.